Hello, welcome to Krishna technical Pathshala. आज हम लोग जो क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं वो सर्वेइंग के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। जैसा कि हमने पहले आरसीसी के, फ्लूइड मैकेनिक्स के, सॉइल मैकेनिक्स के और सीपीएम पार्ट के क्वेश्चंस को सॉल्व किया था जो प्रीवियस ईयर्स पेपर में आया था। आज हम लोग सर्वेइंग के क्वेश्चन लेकर के आए डियर स्टूडेंट्स। इन क्वेश्चंस में, ठीक है, यहाँ पे हमने क्या करना है, क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। इससे हमने ये चीज़ समझना है कि अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आता है तो उसको कैसे सॉल्व करना है, या कोई भी क्वेश्चन आप सॉल्व करते हैं तो उस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना चाहिए, कम टाइम में कैसे अच्छे से आप तैयारी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इन चीज़ों को आज हम यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो अभी हम लोग JKSSB के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। उसके बाद हम लोग डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के जो सब्जेक्ट वाइज आप लोगों के सामने क्वेश्चंस लेकर के आएंगे, जिससे आपको क्लियर हो कि हमको किस लेवल पे जाकर के स्टडी करना चाहिए, किस तरीके से क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना चाहिए। ओके स्टूडेंट्स, तो हम लोग देखते हैं आज हमारे पास फर्स्ट जो क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास है डियर स्टूडेंट्स, उसको देखते हैं हम लोग। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which type of survey facilitates field observation and the plotting on a sheet simultaneously. इसका कहने का सिंपल सा मतलब है कि ऐसा कौन सा सर्वे है जिसमें तुम दोनों काम एट ए टाइम कर सकें, फील्ड पे भी और सीट पे भी। तो ये dear students only one type of survey होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्लेन टेबल सर्वे बोलते हैं। प्लेन टेबल सर्वे में आपने देखा होगा उसमें ऑफिस वर्क की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, जो भी वर्क होता है वो ऑन फील्ड ही हो जाता है। मतलब आप जिस चीज़ को देख रहे हैं उसी चीज़ को वहाँ पे क्या करते हैं, प्लॉट करते हैं। तो ये टाइम सेविंग तो है, परंतु जनरली हम इसको यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि इसके बहुत सारे डिसएडवांटेज हैं, ठीक है ना। एडवांटेज सिर्फ इसका यही है कि इसमें ऑफिस वर्क करना नहीं पड़ता है, इसमें फील्ड बुक की ज़रूरत नहीं पड़ती है, समझ रहे हैं ना, इसमें फील्ड बुक की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। बट इसका डिसएडवांटेज ये है कि इसको हम हर मौसम में, हर सीज़न में यूज़ नहीं कर सकते। जहाँ पे हाई एक्यूरेसी वर्क हो चाहिए हमारे को, वहाँ पे भी हम लोग इसको यूज़ नहीं करते, ठीक है ना। तो इन चीज़ों को हम लोग देखते हैं। तो इसका आंसर क्या है डियर स्टूडेंट्स, इसका आंसर है प्लेन टेबल सर्वे। हमारे पास इस क्वेश्चन का सही आंसर है। और भी अगर हम लोग देखना चाहते हैं कंपास, यस, कंपास में हम लोग सारा डाटा फील्ड बुक में लिखते हैं, चेन में भी सेम होता है, थियोडोलाइट में भी।
कुछ और भी चीज़ें हम लोग अगर यहाँ पे देखना चाहते हैं, चेन सर्वे का जो यूज होता है वो लीनियर मेजरमेंट के लिए होता है। लीनियर मेजरमेंट जिसमें लेंथ हम लोग क्या करते हैं, फाइंड करते हैं, डिस्टेंस फाइंड करना है तो जनरली हम लोग किसका यूज करते हैं, चेन का यूज करते हैं डियर स्टूडेंट्स। कंपास का यूज हम लोग एंगुलर के लिए करते हैं, एंगल्स ये सब फाइंड करने के लिए कंपास सर्वे का यूज किया जाता है। जनरली हम लोग टू टाइप्स ऑफ कंपास को स्टडी करते हैं। First one is the prismatic compass and second one is the surveyor compass. Next हमारे पास होता है theodolite. By help of the theodolite हम लोग horizontal angle, vertical angle, horizontal distance, vertical distance सबको फाइंड कर सकते हैं by help of the theodolite. जबकि आप बाय हेल्प ऑफ कंपास क्या नहीं कर सकते हैं, वर्टिकल डिस्टेंस फाइंड नहीं कर सकते। तो इसलिए थियोडोलाइट का हमारे पास यूज ये था। तो आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा कि इस क्वेश्चन का आंसर आ गया डी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं dear students. Important important questions हैं, देखते हैं। अब आप इस क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन है हमारे पास second number two, which one of these is used for the measurement of base line. ध्यान से समझना, जब बेस लाइन कौन सा होता है, जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास एक फील्ड है इस तरीके का, ठीक है, हम लोग देख रहे हैं ये हमारे पास कोई एक इस तरीके का फील्ड है। इस फील्ड को एक लाइन क्या करती है, टू पार्ट्स में डिवाइड करती है इस तरीके से, वन फील्ड सेकंड फील्ड। जो ये लाइन है, जो इसमें सबसे लॉन्गेस्ट लाइन जो होती है, इस लॉन्गेस्ट लाइन को ही हम लोग किसके नाम से जानते हैं, बेस लाइन के नाम से जानते हैं। यस और नो? अब आप कह सकते हैं सर ये भी हो सकती है, यस, अगर इस तरीके से देखेंगे तो ये भी टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रही है, बट इन दोनों में से जो लॉन्गेस्ट होगी उसको हम लोग क्या बोलते हैं, बेस लाइन बोलते हैं। बेस लाइन वो लाइन होती है जो किसी भी एरिया को टू पार्ट्स में क्या करती है, डिवाइड करती है। इट इज़ नॉट कंपलसरी वो दोनों पार्ट्स क्या हों, इक्वल हों। ओके, अब क्वेश्चन क्या कहता है कि इस बेस लाइन को आपने किस इंस्ट्रूमेंट की हेल्प से क्या करना है, फाइंड करना है या मतलब मेजरमेंट करना है। तो प्लीज़ आपने ध्यान देना है कि इसमें जो भी हमारे पास आंसर आएगा वो हमारे पास क्या आंसर आएगा डियर स्टूडेंट्स, वो हमारे पास आएगा इनवार टेप। इनवार टेप इसका क्या है, करेक्ट आंसर है। ओके डियर स्टूडेंट्स, अब हम लोग थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं, उससे आपको बहुत सारी चीज़ें क्या हो जाएंगी, अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। सबसे पहले आप देखिए, हम लोग यहाँ पे जब लीनियर मेजरमेंट करते हैं तो वो by help of the chain और by help of the tape करते हैं। चेन हमारे पास फोर टाइप्स का हम लोग जनरली चेन पढ़ते हैं। First one is the metric chain, second one is the Gunter chain, Gunter chain is also called as a surveyor chain, third one is the engineering chain and fourth one is the revenue chain. ठीक है ना, तो अभी हम लोग इनको स्टडी करेंगे डिटेल में।
बट जो हमारे पास टेप है, टेप में हम लोग बहुत सारे टेप को भी क्या करते हैं, स्टडी करते हैं। स्टील टेप होता है, मेटल टेप होता है, क्लॉथ टेप होता है, इनवार टेप होता है। बट अगर इन सब में चेन और टेप में अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे बेस्ट रिजल्ट कौन प्रोवाइड करता है, तो आपने बोल देना है सबसे बेस्ट रिजल्ट जो प्रोवाइड करता है उसको हम लोग बोलते हैं इनवार टेप। अब रीज़न क्या होता है, इनवार टेप का जो कोफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन होता है वो क्या होता है, बहुत कम होता है, वेरी लो होता है। और एक एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ इनवार टेप से रिलेटेड जो भी आपको इंफॉर्मेशन होना चाहिए पहले हम लोग वो देख लेते हैं। इनवार टेप, ठीक है, it is a made of alloy, alloy of 64% क्या होता है डियर स्टूडेंट, स्टील होता है इसमें, एंड 36% क्या होता है, निकल, निकल होता है। आपने ध्यान देना है, invar tape it is a, it is a made of alloy 64% steel and 36% क्या होता है, निकल होता है। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट पॉइंट लिखते हैं इसमें। सेकंड पॉइंट, जितना भी इंपॉर्टेंट पॉइंट पॉइंट है सारा हम लोग लिखते हैं। It has a very low coefficient, coefficient of thermal expansion, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, अल्फा बोलते हैं। एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि जो अल्फा होता है इनवार टेप का, इनवार टेप का, ध्यान से समझना इस पॉइंट को, coefficient of thermal expansion for invar tape is equivalent one by ten to one by thirty alpha of steel tape. देखिए ध्यान से कितना कम होता है। जो स्टील टेप का थर्मल कोफिशिएंट है, कोफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन है, उसका one by ten to one by thirty होता है। तो ध्यान देना आप, इनवार टेप क्या होता है, ये किस किस का बना होता है, निकल और स्टील का बना होता है, यस और no. Second one, it has a very low coefficient of thermal expansion, और जो उसका वैल्यू होता है वो कितने में होता है, one by ten to one by thirty of alpha steel tape के होता है। ये क्वेश्चन ऑलरेडी एक बार एग्जाम में पूछा गया है। ओके, नेक्स्ट हम लोग देख रहे हैं जो विड्थ होता है, विड्थ वो जनरली कितना होता है हमारे पास सिक्स एम एम, और जो लेंथ होता है इस टेप का, मतलब किस किस लेंथ के अवेलेबल हैं, twenty metre, thirty metre and sixty metre length के टेप्स क्या हैं अवेलेबल है dear students. Thirty metre, twenty metre, thirty metre, sixty metre के टेप्स क्या हैं अवेलेबल हैं। नेक्स्ट जो डिग्री ऑफ एक्यूरेसी है, डिग्री ऑफ एक्यूरेसी ध्यान देना वो कितना है हमारे पास, one by twenty thousand to one by one lakh. ये इसका डिग्री ऑफ एक्यूरेसी है, एग्जाम में ये भी हमसे पूछा गया है। तो विड्थ हमारे को पता होना चाहिए इनवार टेप का कितना, सिक्स एम एम। लेंथ हमारे को इस, इस लेंथ के इनवार टेप अवेलेबल मिलते हैं। ये बहुत सॉफ्ट एलॉय को होता है, इसके टूटने का, ब्रेक होने का डर बहुत ज़्यादा रहता है, इसीलिए इस टेप को हाई एक्यूरेसी जिस सर्वे के लिए रिक्वायर्ड रहता है उस कोई मेजरमेंट के लिए ही हम लोग क्या करते हैं, इनवार टेप का यूज़ करते हैं। इसको कभी भी ऑर्डिनरी वर्क के लिए यूज़ नहीं किया जाता है। किसके लिए यूज़ किया जाता है डियर स्टूडेंट? जहाँ पे हाई एक्यूरेसी, हाई प्रिसिशन की रिक्वायरमेंट होती है जिस सर्वे वर्क के लिए, उसमें ही सिर्फ क्या किया जाता है, इनवार टेप का यूज़ किया जाता है। तो इनवार टेप से रिलेटेड जितना भी डाटा है यहाँ पे, ये सारा आपको पता होना चाहिए। यस और नो? अगर इतना डाटा आपको क्लियर है तो आपका काम बन जाएगा। इनवार टेप का कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होने वाला, इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आते। इनवार टेप का विड्थ क्या है, लेंथ क्या है, किससे बना है, कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन क्या होता है, डिग्री ऑफ एक्यूरेसी क्या होता है और किसके लिए ये यूज होता है। यूज जनरली जो यूजेज होता है वो बेस लाइन मेजरमेंट के लिए होता है। मेजरमेंट में इसका क्या होता है, यूज होता है। इतना आपको पॉइंट सारे पता होने चाहिए। Okay dear students, next question देखते हैं अब हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, देखिए इसको, नेक्स्ट क्वेश्चन को, ठीक है, यहां से आपको दिखाई दे रहा होगा। While measuring linear distance with a tape by applying normal tension, which of the following correction is automatically rectified? तो ध्यान से समझना, जब भी इस तरीके का क्वेश्चन होगा तो उसका आंसर क्या होगा बताइए। पहले खुद से सोचिए एक बार इसका आंसर क्या होगा, फिर मैं बताता हूँ। सोचिए, ठीक है, इसका आंसर आएगा डियर स्टूडेंट सी ऑप्शन आएगा। Correction due to sag and pull both क्या हो जाते हैं हमारे पास, रेक्टिफाइड हो जाते हैं ऑटोमेटिकली, मींस वो एक दूसरे को क्या कर देते हैं, कैंसिल कर देते हैं। वहाँ पे जो नेट करेक्शन होता है वो किसके इक्वलेंट होता है डियर स्टूडेंट, जीरो के इक्वलेंट होता है। तो यहाँ पे जब भी हम लोग क्या करते हैं उसको मतलब नॉर्मल टेंशन में आपने जब हम लोग जहाँ पे मतलब, अ, स्टडी करेंगे सर्वे को, तो सर्वे में मैंने इसको प्रॉपर डिटेल में टीच करना है कि किस तरीके से ये करेक्शन है। वहाँ पे हम लोग डिफरेंट टाइप्स ऑफ करेक्शन को स्टडी करते हैं, परंतु जब नॉर्मल टेंशन के केस में अगर आप देखते हैं, ठीक है, नॉर्मल टेंशन के केस में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या होता है हमारे पास, एक तो पुल आप खींच रहे हैं और दूसरा क्या होता है सैगिंग। तो करेक्शन ड्यू टू पुल के कारण क्या होता है हमारे पास पी एल वन अपॉन कितना हो जाएगा डियर स्टूडेंट्स, अच्छा सॉरी इसको हम लोग थोड़ा सा, अ, अ, रब करते हैं एक मिनट। ये हमारे पास होगा P N minus P naught L one upon A E equal to किसके इक्वल होता है डियर स्टूडेंट्स, ये हमारे पास होगा W one L one upon twenty four P N का होल स्क्वायर। ये करेक्शन कौन सा है डियर स्टूडेंट्स, ये पुल करेक्शन है। और ये कौन सा करेक्शन होता है डियर स्टूडेंट्स, ये सैग करेक्शन होता है। अगर यहाँ पे हमारे पास क्या है, पी एन जो पुल टेंशन है अगर वो पी एन के बराबर हो जाए जिसके साथ खींच रहे हैं, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए उन्होंने यही बात बोला है उसमें, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए दोबारा, उन्होंने ध्यान, ध्यान से पढ़िए प्लीज। इन्होंने ये बोला while measuring linear distance with a tape by applying normal tension, मतलब जो आप पुल कर रहे हैं अगर वो किसके बराबर हो जाए, नॉर्मल टेंशन के बराबर हो जाएगा, तो वहाँ पे ये दोनों एक दूसरे के क्या हो जाते हैं, इक्वलेंट हो जाते हैं, और नेट करेक्शन क्या हो जाता है वहाँ पे, जीरो हो जाता है। तो इसलिए यहाँ पे इसका आंसर कौन सा सही है, सी ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या dear students, what shall be the back bearing of a line if its fore bearing is 280 degree. Very very simple question. ठीक है, अब आप देखेंगे कि ऐसे कैसे क्वेश्चंस बनते हैं एग्जाम में। देखिए हम लोगों को एक रिलेशन पता होना चाहिए। फर्स्ट हमको ये पता होना चाहिए what is the fore bearing, what is the back bearing and what is the relation between fore bearing and back bearing. तीनों पॉइंट अगर क्लियर हैं तो आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। ध्यान से समझिए इसको, ध्यान से समझते हैं। वन एक एक पॉइंट को ध्यान से देखते हैं हम लोग, फिर चीज़ों को समझेंगे।
देखिए हमारे पास स्पेस होना चाहिए, पूरा स्पेस रहेगा तो अच्छे से चीज़ें दिख जाएंगी। देखिए फर्स्ट हम लोग बात करते हैं यहाँ पे फोर बियरिंग का। What is the fore bearing? Fore bearing, okay, fore bearing. आप ध्यान से समझिए, इसको हम लोग कंपास सर्वे में स्टडी करते हैं इस तरीके से। ये हमारे पास क्या है नॉर्थ, ये हमारे पास साउथ, ये हमारे पास ईस्ट, ये हमारे पास है west. Okay, north south east west. यहाँ से हमारे पास एक लाइन जा रही है, कोई भी हमने क्या किया एंगल मेजरमेंट किया, ये है ओ, ये है हमारे पास ए। ध्यान समझना, कंपास सर्वे में, कंपास सर्वे में भी प्रिज्मेटिक कंपास, मैंने बताया आपको two types of compass. First one is the prismatic compass and second one is the surveyor compass. Yes और नो? जब हम लोग बात यहाँ पे किसकी कर रहे हैं, हम यहाँ पे प्रिज्मेटिक कंपास की बात कर रहे हैं। तो प्रिज्मेटिक कंपास में जो रीडिंग्स ली जाती हैं वो ऑलवेज क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ली जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एक एंगल को मेजरमेंट किया, ये है हमारे पास थीटा। इस थीटा को, ठीक है, तो इस थीटा को हम लोग क्या कहेंगे, theta A. Theta A is the bearing. यहाँ पे हम लोग बियरिंग को किससे डिनोटेड करते हैं, एंगल से डिनोटेड करते हैं। तो theta A is the bearing, but कौन सा बियरिंग, फोर बियरिंग या बैक बियरिंग? तो हम लोग कहेंगे theta A is fore bearing. ध्यान समझना इसको, theta is a fore bearing of a line O A. हम लोग ओ से ए की तरफ जा रहे हैं, ध्यान से देखिए, ओ से ए की तरफ जा रहे हैं, इसलिए ये बनने वाले एंगल को हम लोग क्या कहेंगे, फोर बियरिंग कहेंगे। सेम डियर स्टूडेंट्स, इसको हम लोग क्या करते हैं, कलर चेंज करते हैं। यहाँ पे हम लोग दोबारा से इस पे एक, अ, बनाते हैं फिर से। ये हमारे पास हो गया नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और ये हो गया हमारे पास वेस्ट। अब आप खुद देखिए, यहाँ पे हम लोग फिर से, अ, डिफरेंट कलर में देखते हैं। एक एंगल हमारे पास ये है, ध्यान समझिए, क्योंकि हम लोग कौन सी कंपास पे वर्क कर रहे हैं, हम लोग प्रिज्मेटिक कंपास पे वर्क कर रहे हैं। प्रिज्मेटिक कंपास में always reading from the north and clockwise direction में कंसीडर की जाती हैं। देखिए नॉर्थ से कंसीडर किए हैं, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में किए हैं, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, थीटा टू। ओके, अब हम लोग यहाँ पे लिखते हैं, सॉरी थीटा टू लिखते हैं इसको, सॉरी एक और चीज़ देखिए, हम लोग इसको क्या लिखते हैं, थीटा, आ, एक सेकेंड, इसको थीटा वन लिख लेते हैं, ठीक है, थीटा वन, ये हो गया थीटा टू, ये हो गया थीटा वन। थीटा टू को हम लोग क्या लिख रहे हैं डियर स्टूडेंट्स, ध्यान से समझना। Theta two is fore bearing, sorry क्या है, फोर नहीं बैक बियरिंग आएगा, ठीक है। Theta two is back bearing of a line, क्या है हमारे पास, ओ ए। ध्यान से देखिए, ये हमारे पास क्या हो जाएगा dear students, theta two is the back bearing of a line O A. और मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ, देखिए ध्यान से, हम लोग यहाँ पे देखते हैं फिर से दोबारा, यहाँ से आपको और अच्छे से क्लियर होगा, ठीक है। ये हमारे पास लाइन जाती है यहाँ पे, ये इस तरीके का है। अब आपने खुद सोचना है, ये हमारे पास क्या है, नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट। इसको हम लोग लिख रहे हैं ए, ये हमारे पास हो गया बी। That's means हमारे पास ए बी एक क्या हो गया, लाइन हो गया। तो यहाँ पे हमारे पास दो एंगल हैं, एक तो एंगल हो गया हमारे पास ये वाला, इसको हमने बोल दिया थीटा ए, ओके, ए पे लिया जा रहा है इसलिए क्या हो गया थीटा ए। और ये एंगल कहाँ पे लिया जा रहा है, बी पे लिया जा रहा है, इसलिए इसको हमने बोल दिया थीटा बी। ध्यान समझना प्लीज। अब मैं यहाँ पे क्या लिख रहा हूँ, theta A is fore bearing of A B, yes और no. Theta A is fore bearing, A से बी की तरफ जा रहे हैं, तो ये एंगल कहाँ पे, ए से बी की तरफ जा रहे हैं, तो इसको हमने बोल दिया fore bearing of A B. Theta B को देखिए मैं क्या लिख रहा हूं, theta B is fore bearing of B A, yes और नो, यस। देखिए fore bearing of B A means हम लोग बी से ए की तरफ जा रहे हैं, बी से, इसको पढ़ने का तरीका देखिए, बी से ए की तरफ, तो थीटा बी क्या हो जाएगा, फोर बियरिंग का काम करेगा। और थीटा ए किसका काम कर रहा है, ये इस लाइन के लिए फोर बियरिंग का काम कर रहा है। बट मैं इसको, इसको और क्या लिख सकता हूं डियर स्टूडेंट्स, इसको मैं लिख सकता हूं बैक बियरिंग ऑफ, क्या लिख सकता हूं बोलिए, बैक बियरिंग ऑफ, इसको मैं लिखूंगा बी ए, और इसको मैं क्या लिखूंगा, back bearing of A B. देखिए जो एंगल बी ए का क्या होगा, फोर बियरिंग होगा, वही एंगल क्या कहलाएगा, back bearing of A B कहलाएगा। अब इसमें रिलेशन देखिए आप ध्यान से, आप रिलेशन देखिए, सिमिलर ट्रायंगल कंडीशंस को अगर आप क्या करते हैं, यूज करते हैं, देखिए यहाँ पे क्या कर रहे हैं, ये देखिए ये वाला जो एंगल होगा, ये वाला एंगल वो किस एंगल के इक्विवेलेंट होगा, क्या वो इस एंगल के इक्विवेलेंट होगा या कि नहीं होगा। अगर ये थीटा ए है तो ये वाला एंगल भी कितना हो जाएगा, थीटा ए हो जाएगा। और ये वाला एंगल किस, कितने के, कि, किसके बराबर होगा, ये वाला देखिए एक सेकेंड, ब्लैक से देखते हैं। ये वाला जो एंगल है जिसको अभी मैं ब्लैक कर रहा हूँ, ये एंगल किसके इक्वल होगा, जो ब्लैक वाला है। ये देखिए अगर कोई लाइन है इस तरीके से, अगर आप इस तरीके का एंगल बनाते हैं तो ये कितने डिग्री का होता है डियर स्टूडेंट्स, 180 डिग्री का होता है, यस और नो। तो हम लोग यहाँ पे क्या कहेंगे, ये हो गया हमारे पास 180 डिग्री का। अगर आपको थीटा बी पता करना है तो थीटा बी किसके इक्वल हो जाएगा डियर स्टूडेंट्स, बोलिए। थीटा बी जो व्हाइट वाला है, थीटा बी इक्वलेंट किसके हो जाएगा, ब्लैक प्लस जो हमने क्या ले रखा है, ब्लू टाइप में ले रखा है। तो इन दोनों को आप ऐड करिए, 180 डिग्री प्लस कितना हो जाएगा, थीटा ए के इक्वलेंट हो जाएगा। तो हमारे पास एक रिलेशन आ गया, बहुत बेस्ट रिलेशन है डियर स्टूडेंट्स। वो हमारे पास क्या है, इस रिलेशन को हमने हमेशा याद रखना है। Back bearing equal to fore bearing plus minus 180 degree. ये रिलेशन आपने हमेशा क्या रखना है, याद रखना है। Back bearing equal to fore bearing plus minus 180 degree. अब आपके मन में एक डाउट है कि सर प्लस का साइन कब यूज करेंगे, प्लस साइन यूज when, कब यूज करेंगे, when fore bearing is less than, less than 180 degree. अगर फोर बियरिंग का वैल्यू 180 से कम है तो उस केस में क्या करेंगे, प्लस साइन का यूज करेंगे। और माइनस साइन का जो यूज है, minus sign use when fore bearing is more than, more than 180 degree. तो इस तरीके से हमने पूरे कंपास में इस रिलेशन के क्या करते हैं, यूज करते हैं। और इसी ही रिलेशन की हेल्प से हम लोग लोकल अट्रैक्शन को भी फाइंड करते हैं डियर स्टूडेंट्स। लोकल अट्रैक्शन क्या होता है, back bearing minus fore bearing equal to 180 degree. अगर ये इस रिलेशन को क्या करता है, या आप ऐसा करिए high bearing minus low bearing, कभी कभी क्या होता है फोर बियरिंग ज़्यादा होता है, कभी बैक बियरिंग ज़्यादा होता है। आपने क्या कहना है, high bearing minus low bearing equal equal to 180 degree. That means both stations are free from of local attraction और both stations are affected by same amount of local attraction. Yes और नो? तो आपने ध्यान देना है इस बात पे कि जब fore bearing minus back bearing करेंगे तो वो 180 के बराबर आता है। तो जिन स्टेशन से बैक बेयरिंग लिया है और जिस स्टेशन से फोर बेयरिंग लिया है वो both station free from of local attraction हो जाते हैं। बट ये relation it is very very important relation, back bearing equal to fore bearing plus minus 180 degree. अब हम लोग अपने क्वेश्चन की बात करते हैं। हमारा क्वेश्चन क्या है, हम अपने क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन कह रहा है dear students, what shall be the back bearing of a line if its fore bearing is 280 degree. तो देखिए अब हम लोग अपना यूज करते हैं। फोर बेयरिंग कितना दिया है इस क्वेश्चन में, 280 डिग्री दिया है। बताइए बैक बेयरिंग आपको पता करना है, तो बैक बेयरिंग इक्वल टू क्या होगा, रिलेशन है fore bearing plus minus 180 degree. अब आप बताइए प्लस साइन यूज, यूज करें या माइनस साइन यूज करें, बताइए कंडीशन क्या है, plus sign use when fore bearing is less than 180 degree. But यहाँ पे फोर बियरिंग कितना दे रखा है, 280 degree. 280 degree is more than 180 degree, that means हम लोग किस साइन को यूज नहीं कर सकते, प्लस साइन का यूज नहीं करेंगे। दूसरा minus sign use when fore bearing is more than 180 degree, yes. तो बैक बियरिंग इक्वल टू किसके हो जाएगा, fore bearing minus 180 degree, 280 degree minus 180 degree equal and 100 degree answer. तो कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा student, B option is correct, B option is correct. Okay, इस क्वेश्चन का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। आपको यहाँ से थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा कि फोर बियरिंग बैक बियरिंग दोनों में रिलेशन कैसे हम लोग क्या करते हैं, फाइंड करते हैं। ओके, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, how many links are recommended in a 20 metre metric chain as per I S. सबसे पहले तो आपको याद रखना है कोड, ये कोड इंपॉर्टेंट है कि चेन मतलब जो हमारे पास डिफरेंट टाइप्स ऑफ चेन है, मैट्रिक चेन, ठीक है ना, जो क्लासिफिकेशन हम लोग करते हैं, क्लासिफिकेशन, ठीक है ना, classification of metric chain, metric chain वो किस कोड के बेसिस पे किया जाता है डियर स्टूडेंट्स, वो है हमारे पास I S one four nine two one nine seven zero, क्योंकि बहुत काफी बार कोड ही पूछे जाते हैं एग्जाम में। कितने टाइप्स का डियर स्टूडेंट्स, ये हमारे पास 4 टाइप्स का है। कितने टाइप्स का डियर स्टूडेंट्स, 4 टाइप्स का है।
Four types of metric chain को हम लोग क्या करते हैं, स्टडी करते हैं। वो हमारे पास कौन कौन सी हैं देखते हैं हम लोग। फर्स्ट है हमारे पास फाइव मीटर चेन, सेकंड है टेन मीटर चेन, थर्ड है ट्वेंटी मीटर चेन और जो फोर्थ है वो है हमारे पास थर्टी मीटर चेन। इसमें जो नंबर ऑफ लिंक्स हैं डियर स्टूडेंट्स वो कितने हैं हमारे पास, ट्वेंटी फाइव लिंक्स। इसमें हम लोग देखते हैं तो कितने लिंक्स हैं डियर स्टूडेंट्स, फिफ्टी लिंक्स। और इसमें जब हम लोग देखते हैं तो इसमें कितने लिंक्स हैं हमारे पास, इसमें हमारे पास हैं डियर स्टूडेंट्स हंड्रेड लिंक्स। और अगर आप थर्टी मीटर में देखेंगे तो कितना हमारे पास वन फिफ्टी लिंक्स हैं। ओके, नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे देखते हैं length of, length of each link कितना होता है डियर स्टूडेंट्स। ईच लिंक जो होगा हमारे पास वो होता है टू हंड्रेड एम एम और ट्वेंटी सेंटीमीटर और जीरो पॉइंट टू मीटर, एक ही बात। तो आप इस तरीके से याद रखने, चाहे वो फाइव मीटर चेन है, चाहे वो टेन मीटर चेन है, चाहे वो ट्वेंटी मीटर चेन है या थर्टी मीटर चेन है, उसमें आपसे एग्जाम में क्या पूछा जा सकता है कि किस पर्टिकुलर चेन में कितने नंबर ऑफ लिंक्स होते हैं। दूसरा आपसे ये पूछा जाएगा कि लेंथ, मतलब जो लिंक है, एक लिंक का लेंथ कितना होगा। बताइए, हंड्रेड लिंक्स हैं, ट्वेंटी मीटर चेन है, तो आप इसको क्या करिए, देखिए अगर टू जीरो पॉइंट टू मीटर का एक लिंक है तो अगर इसको आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो टोटल कितना बन जाएगा, ट्वेंटी मीटर बन जाएगा, सिंपल सा। यस और नो। यहाँ पे कितने लिंक्स हैं, वन फिफ्टी लिंक्स हैं, उसको जीरो पॉइंट टू से मल्टीप्लाई करिए तो आपको कितना मिल जाएगा, थर्टी मीटर चेन मिल जाएगा। फिफ्टी को जीरो पॉइंट टू के साथ करिए टेन मिल जाएगा। ट्वेंटी फाइव को जीरो पॉइंट टू के साथ मल्टीप्लाई करिए तो आपको फाइव मिल जाएगा। ओके, ये हमारे पास हो गया। नेक्स्ट देखते हैं हम लोगों, देखते हैं, ठीक है। और रुकिए थोड़ा सा हम लोग अच्छे से स्पेस बना लेते हैं क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं ये। ओके, देखते हैं हम लोग इसको, एक सेकेंड, इसको थोड़ा छोटा कर देते हैं और साइड में ले जाते हैं, फिर इसको कर देंगे बड़ा बाद में, don't worry. अब हम लोग देखते हैं इसमें जो अपने काम की बातें हैं उसको हम लोग देखते हैं। यहाँ पे डियर स्टूडेंट्स क्या क्या हमारे पास है। चेन से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएगा ना, आज मैं आपको सारा कुछ करा दे रहा हूँ इसमें। इससे बाहर चेन में कोई भी क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा। जो भी क्वेश्चन होंगे ना आपके सारे क्वेश्चन क्या हो जाएंगे, चेन के बिल्कुल क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे।
ओके, तो हम लोग इसमें और भी आगे देखते हैं। क्लासिफिकेशन ऑफ मैट्रिक चेन हम लोगों ने पढ़ लिया, अब इसमें हम लोग थोड़ा सा आगे देखते हैं। देखिए आपने देखा होगा एग्जाम में कभी-कभी और भी क्वेश्चंस क्या बनते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन ये बनता है कि जो हमारे पास क्या है, अम, आपने पढ़ा होगा एक होता है ब्रास रिंग और एक होता है ब्रास टेली, यस और नो। तो आपने ध्यान देना है 5 मीटर और 5 मीटर एंड 10 मीटर चेन में, एंड 10 मीटर चेन, ठीक है ना, ध्यान से समझिए इसको। एक हमारे पास कितना है 5 मीटर, दूसरा कितना है 10 मीटर चेन में हम लोग क्या करते हैं, अ, ब्रास टेली या tallies provided, provided at every, at every metre, at every metre. समझ में आ गया? जैसे 5 मीटर है तो 5 मीटर में हम लोग देखते हैं कुछ इसका इस तरीके से बनता है, ठीक है ना, इस तरीके का रहता है इसमें, इस तरीके से हम लोग देखते हैं, और यहाँ पे भी सेम इस तरीके का रहता है। फिर यहाँ पे हमारे पास क्या आता है, एक लिंक आता है इस तरीके का, ध्यान समझिए, एक लिंक, फिर दूसरा लिंक, ठीक है ना, फिर तीसरा लिंक, फिर क्या हो जाएगा चौथा लिंक, और सेम क्या हो जाएगा पांचवा लिंक। तो इसमें क्या करते हैं हम लोग, जो फर्स्ट लिंक होगा यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एक टैली का यूज़ करेंगे। जो टैली आफ्टर 1 मीटर होगा वही सेम यहाँ पे भी होगा फोर्थ टैली पे। समझ में आया या नहीं आया? फर्स्ट टैली पे जो होगा वही किस पे होगा, फोर्थ, सॉरी फर्स्ट लिंक के बाद जो होगा वही क्या पे होगा, फोर्थ पे होगा। क्योंकि इसमें कभी भी पॉइंट मार्क नहीं होता है ए या बी कि हम लोग ऑलवेज मेजरमेंट इधर से करेंगे इधर से करेंगे, आप इधर से भी कर सकते हैं और इधर से भी कर सकते हैं। ओके, और ध्यान देना हमेशा इन हैंडल्स को, इस ये हैंडल्स हैं इसको लेंथ में क्या करते हैं, मेजरमेंट करते हैं। इसको क्या करते हैं, इसको मेजरमेंट करते हैं हम लोग लेंथ में, ठीक है ना। 5 मीटर और 10 मीटर चेन में जो हम लोग क्या करते हैं, brass tally at every metre पे क्या किया जाता है, प्रोवाइड किया जाता है। इनमें ब्रास रिंग यूज नहीं होता है, ध्यान समझना इसको। पर जो हमारे पास क्या होता है, 4 20 मीटर एंड 30 मीटर जो हमारे पास क्या है, चेन है, ठीक है ना। ट्व-, क्यों, कौन सा 20 मीटर एंड 30 मीटर जो चेन होते हैं उसमें क्या होता है, small, small brass ring, brass ring, rings are provided, provided at every metre and brass tallies provided, provided at every 5 meter. ये ध्यान देना please, it is very very important point. इसमें जो ब्रास रिंग प्रोवाइड की जाएगी वो हर मीटर पे प्रोवाइड की जाती है, जैसे 1 मीटर, 2 मीटर, 3 मीटर, 4 मीटर, 5 मीटर, तो हर मीटर पे ब्रास रिंग प्रोवाइड की जाएगी। और हर, हर फिफ्थ मीटर पे, जैसे कि 0 से 5, 5 से 10, 10 से 15, 15 से 20, समझ रहे हैं ना। उसी तरह 0 से 5, 5 से 10, 10 से 15, 15 से 20 और 20 से 25, 25 से 30। तो जब हमारे जो थ्योरी लेक्चर्स हैं वहाँ पे हमने प्रॉपर डिटेल में उसका डायग्राम के थ्रू बताना, वहाँ से आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा ये ब्रास रिंग है, ये क्या हमारे पास, अ, टैली है, तो वहाँ पे बिल्कुल आपको अच्छे से क्लियर होगा। अभी हम लोग सिर्फ थोड़ा ओवरव्यू देख रहे हैं चीज़ों का, ठीक है ना। दूसरा जो एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है, मैं यहाँ पे आपके लिए एक टेबल बनाता हूँ। ये टेबल आपने डियर स्टूडेंट्स याद रखना है। इस टेबल से ना आपके सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, प्लीज़। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं इस तरीके का टेबल है हमारे पास। तो यहाँ पे हो गया हमारे पास टाइप ऑफ चेन, यहाँ पे हो गया लेंथ, और यहाँ पे हो गया नंबर ऑफ लिंक्स, और यहाँ पे हो गया length of each link. Okay, ठीक है, इस टेबल को हम लोग फुलफिल करते हैं, बिल्कुल एकदम अच्छे से क्लियर हो जाएगा। फर्स्ट हमारे पास, अ, सीरियल नंबर का भी लिख सकते हैं, don't worry. यहाँ पे हमारे पास टाइप ऑफ चेन, ठीक है, टाइप ऑफ चेन। यहाँ पे लिखते हैं हम लोग लेंथ ऑफ चेन, ठीक। यहाँ पे लिखते हैं हम लोग number of links, number of links, और यहाँ पे लिखते हैं हम लोग length of each link, length of each link. Okay student, तो हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं, सॉरी, ओके, इसको अच्छे से बना लेते हैं टेबल को। ये टेबल आप याद रखेंगे तो बहुत सारे क्वेश्चंस आपके क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे, ठीक है। इस टेबल को आपने क्या रखना है डियर स्टूडेंट्स, याद रखना है। ओके, अब देखिए इस टेबल को हम लोग क्या करते हैं, फुलफिल करते हैं। फर्स्ट हम लोग लिख रहे हैं मैट्रिक चेन, मैट्रिक चेन, मैट्रिक चेन। अब मैट्रिक चेन में कौन कौन सा distance, five metre chain, ten metre chain, fifteen metre chain और सॉरी फिफ्टीन नहीं होता है, ट्वेंटी मीटर चेन और थर्टी मीटर चेन। यस और नो, ये हमको याद रखना है। मैट्रिक चेन में जो भी हमारे पास मैट्रिक चेन होगा वो हमारे पास कौन कौन सा होगा, ये हमारे पास चार तरीके का होगा, ठीक है ना। तो इसमें हमने थोड़ा सा क्या रखना है, याद रखना है। ओके, तो फाइव मीटर चेन में यहाँ पे तो लेंथ हमारा क्लियर हो गया, इसका कितना होगा फाइव मीटर, टेन मीटर, ये कितना हो गया ट्वेंटी मीटर और ये कितना हो गया distance thirty metre. Number of links कितने हैं इसमें डिस्टेंस ट्वेंटी फाइव, फिफ्टी, हंड्रेड और कितना हो गया वन फिफ्टी। मतलब थर्टी मीटर चेन में कितने नंबर ऑफ लिंक्स होते हैं डिस्टेंस थर्टी होते हैं। लेंथ ऑफ ईच लिंक कितना हो जाएगा two hundred M M, yes और no, two hundred M M, सब में क्या होता है सेम होता है, टू हंड्रेड एम एम और two hundred M M, yes और नो। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं यहाँ पे गंटर्स चेन की। किसकी बात कर रहे हैं, Gunter, Gunter's chain. Gunter's chain को हम लोग किस दूसरे नाम से जानते हैं डियर स्टूडेंट्स, सर्वेयर्स चेन के नाम से भी जानते हैं। सर्वेयर्स चेन के नाम से भी हम लोग इसको जानते हैं। ये ध्यान देना, ये एग्जाम में पूछा जाता है, Gunter's, Gunter's chain is also known as surveyor chain. वहाँ पे चार ऑप्शन होते हैं, मैट्रिक चेन या फिर क्या होता है इंजीनियर चेन, रिवेन्यू चेन, इस तरीके का होता है। ओके, थोड़ा सा ओके, अ, एक सेकेंड, ये ये आएगा, मैंने क्या लिख दिया इसको, मैट्रिक, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गया गंटर चेन। इसका लेंथ कितना होता है डियर स्टूडेंट, सिक्सटी सिक्स फीट होता है। कितना होता है डियर स्टूडेंट, सिक्सटी सिक्स फीट होता है। नंबर ऑफ लिंक्स कितना हो गया इसमें, हंड्रेड लिंक्स होते हैं। तो एक लिंक कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स फीट का हो जाएगा, फुट का हो जाएगा, ठीक है, फुट। ओके, नेक्स्ट हम लोग बात कर रहे हैं इंजीनियर्स चेन। कौन सा dear student, engineers chain, engineers chain. इसका कितना होता है लेंथ, हंड्रेड फीट होता है। लिंक कितने होते हैं डियर स्टूडेंट्स इसमें, हंड्रेड लिंक्स होते हैं। तो कितना हो जाएगा, वन फुट। क्या हो जाएगा, लेंथ हो जाएगा किसका, इंजीनियर्स चेन का। इंजीनियर चेन का ये क्या हो गया हमारे पास, length of chain, number of links and length of each link. Next बात कर रहे हैं रेवेन्यू।
रेवेन्यू चेन, तो रेवेन्यू चेन में लेंथ कितना होता है इसका डियर स्टूडेंट्स? 33 फीट होता है, 33 फीट होता है। नंबर ऑफ लिंक्स कितने होते हैं डियर स्टूडेंट्स? इसमें 16 लिंक्स होते हैं, ठीक है। और इसका लेंथ कितना होता है? Two by one by sixteen क्या होता है? फिट होता है, फिट होता है। ओके, आप जब इसको क्या करेंगे, कन्वर्ट करते हैं, तो कन्वर्ट करने के बाद आपको याद रहना चाहिए ये जो वैल्यू है ये 62.87 सेंटीमीटर के इक्विवेलेंट होता है, ठीक है। तो आपने ध्यान देना, हम लोग जनरली इन्हीं चेन के बारे में क्या करते हैं, स्टडी करते हैं। Type of chain, metric chain 4 types का होता है, Gunter chain, it is also known as the surveyor chain, engineering chain and revenue chain. एक, एक और क्वेश्चन यहाँ से, ए, स्टूडेंट्स पूछा जाता है कि रेवेन्यू चेन का आप यूज कहाँ करते हैं, तो इसका generally, generally used for cadastral, cadastral survey. इसका जनरली यूज कहाँ पे किया जाता है? कैडेस्ट्रल सर्वे। और कैडेस्ट्रल सर्वे का मतलब होता है fixed boundaries. Okay, fixed boundaries, fixed boundaries, D R I E S, fixed boundaries जहाँ पे होती हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं? कैडेस्ट्रल सर्वे बोलते हैं। रेवेन्यू चेन का जो क्या किया जाता है, यूज किया जाता है जनरली जो पटवारी सब जो यूज करते हैं। तो गंटर चेन हो गया, इंजीनियर चेन हो गया, मैट्रिक चेन हो गया। और इंपॉर्टेंट डाटा क्या है डियर स्टूडेंट्स, वो हम लोग देखते हैं। टॉलरेंस लिमिट जो होता है हमारे पास डियर स्टूडेंट्स, वो हमारे को पता होना चाहिए। टॉलरेंस लिमिट जो है हमारे पास, टॉलरेंस लिमिट, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग लिखते हैं, इसको थोड़ा सा रब करते हैं। ओके, तो ये हमारे पास हो गया, आ, ये हो गया चेन, ठीक है। तो एग्जाम में पूछा जाता है 20 मीटर चेन के लिए टॉलरेंस लिमिट कितना होता है dear students? Plus minus five M M होता है। 30 मीटर चेन के लिए कितना होता है dear students? Plus minus eight M M होता है। ओके, ये होता है हमारे पास। 20 मीटर चेन के लिए कितना होगा dear students? Plus minus five M M. और 30 मीटर चेन के लिए कितना होगा dear students? Plus minus eight M M होता है। एक डाटा और है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो डाटा क्या है? लास्ट वही डाटा है हमारे पास। As per I S specification, as per I S specification chain should be accurate, ठीक है, इसको हम लोग लिख लेते हैं, chain should be accurate accurate within within plus minus 2 mm in every meter, in every meter when measured, when measured under a tension, under a tension of 80 Newton और 8 kgf। ओके स्टूडेंट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट डाटा थे हमारे पास। अगर ये सारे डाटा आपको याद हैं तो चेन से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन क्या नहीं होने वाला है, गलत नहीं होने वाला है, इतना आपको ध्यान रखना, ठीक है ना। तो टॉलरेंस लिमिट अगर 20 मीटर में पूछा जाए plus minus five M M, thirty metre में पूछा जाए plus minus eight eight M M, as per I S के अकॉर्डिंग पूछा जाए तो chain should be accurate within plus minus two M M. But ध्यान देना ये हर मीटर में, मतलब जैसे आप एक मीटर को क्या कर रहे हैं, 80 न्यूटन से क्या कर रहे हैं, पुल कर रहे हैं, 80 न्यूटन लोड, जैसे 80 80 ऐसे इसको पुल कर रहे हैं, तो एक मीटर चेन में जो क्या आना चाहिए, डिफरेंस आना चाहिए, वो किसका आना चाहिए, plus minus two M M का आना चाहिए। अगर ऐसा है तो फिर वो क्या है, करेक्ट है। तो इसलिए आपको मैं दोबारा एक बार दिखा दे रहा हूँ पूरा ये, जिससे आप इसको क्या कर सकते हैं, एक बार मिनिमाइज करके देखें इसको, ठीक है, और देख लीजिए स्टूडेंट्स, आपको दिखाई देना चाहिए ये। ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके बाद ये टेबल भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। उसके बाद मैंने आपको ये बता दिया सारा कुछ किस तरीके का होता है हमारे पास। Five metre, ten metre, sorry five metre, ten metre, twenty metre, thirty metre, four types of chain था, सारा कुछ हम लोग यहाँ से अच्छे से पढ़ सकते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आगे, ठीक है, देखते हैं। बहुत इजी इजी क्वेश्चन है, इन सारे क्वेश्चन को हम लोग अच्छे से पढ़ लेते हैं। एक मिनट रुक जाइए, थोड़ा सा और वेट कीजिए, एक सेकेंड, इनको थोड़ा ऐसे कर लेते हैं जिससे ना हमको थोड़ा स्पेस अच्छे से मिल जाएगा। तो अच्छे से स्पेस रहेगा तो हम लोग ज़्यादा चीज़ों को पढ़ पाएंगे छोटे सी चीज़ में। ओके, अब अच्छा है।
देखिए क्वेश्चन को पढ़ना बहुत ज़रूरी है, पहले ध्यान से पढ़िए क्वेश्चन क्या है। If the R L of a beam is 50 metre, the back sight is 1.25 and fore sight is 1.25, then what will be the R L of the forward station. ध्यान से देखिए, हमारे पास यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, दो मेथड्स को यूज करते हैं। First one is the rise and fall method. कौन कौन सा होता है डियर स्टूडेंट्स? जब भी हमारे को क्या फाइंड करना है, आर एल फाइंड करना है, तो हमारे को दो मेथड्स हम लोग क्या करते हैं, जनरली यूज करते हैं। First one is the rise and fall method. Okay, rise and fall method. And second one हमारे पास कौन सा होता है, H I method. H I method किस नाम से जानते हैं इसको हम लोग? हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट मेथड के नाम से जानते हैं। Okay, rise and fall method, second one is the H I method. जब भी क्वेश्चन आपको फास्ट करना है तो आप किस मेथड पे जाइए, एच आई मेथड पे जाइए आप। एच आई मेथड को हम लोग क्या कर रहे हैं, इस तरीके से यहाँ पे पढ़ते हैं एच आई मेथड। अब आपको जो मैं फॉर्मूला बता रहा हूँ वो आपने याद रखना हमेशा के लिए। इसमें दो फॉर्मूले हैं dear students. First one is the H I, height of instrument. ये किसके इक्वल होता है, ध्यान से देखिए, height of instrument equal to होता है R L of B M. Yes और no? R L of B M का मतलब होता है रिड्यूस लेवल ऑफ किस गैप हम लोग क्या लिख लेते हैं, एट लिख लेते हैं, ठीक है ना, R L at bench mark. Okay, मतलब reduce level at bench mark. Bench mark का मतलब क्या होता है, जिसका आपको आर एल पता होता है, रिड्यूस लेवल पता होता है, मतलब जिसका समुद्र के मतलब सी के रिस्पेक्ट में आपको हाइट पता होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, आर एल बोलते हैं। जिस पॉइंट का आर एल पता होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, बेंच मार्क बोलते हैं। ओके, प्लस क्या होता है हमारे पास, बी एस। अब ये बी एस क्या है डियर स्टूडेंट्स, इसको हम लोग बोलते हैं बैक साइट। क्या बोलते हैं डियर स्टूडेंट्स, बैक साइट। हमारे पास थ्री साइट्स होती हैं। बैक साइट क्या क्या बोलते हैं उसको, बैक साइट, इंटरमीडिएट साइट और फोर साइट। ध्यान से समझना इनको। बैक साइट कौन सा साइट होता है, बैक साइट वो साइट होता है जिसका, जिस पॉइंट का आपको आरएल पता होता है। मीन्स जैसे हमारे पास क्या है कि ये हमारा इंस्ट्रूमेंट्स हो गया डम्पी लेवल सपोज, ठीक है, ये हमारे पास क्या हो गया, डम्पी लेवल हो गया। ये हमारे पास क्या है, कोई भी ग्राउंड है इस तरीके से, ये थोड़ा अनड्यूलेटेड भी हो सकता है। अगर सपोज इस पॉइंट का आपको आरएल पता है, मान लेते हैं कितना है, 100 मीटर, जनरली ऐसे ही करते हैं हम लोग, तो हम लोग क्या करेंगे, स्टाफ को यहाँ पे पुट करेंगे, स्टाफ जो होता है हमारे पास, ठीक है, और एक हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से रीडिंग लेंगे। ये जो वैल्यू होती है, इस वैल्यू को हम लोग क्या बोलते हैं, बैक साइड बोलते हैं। कहने का मतलब मेरा सिंपल सा है, बैक साइड हम हमेशा वहाँ पे लेते हैं जिसका आरएल पता होता है। क्लियर हो गया? अगर सपोज हमारे को एक रीडिंग यहाँ पे लेना है, एक रीडिंग यहाँ पे लेना है, ठीक है ना, तो हमने क्या किया इस तरीके से, एक ये रीडिंग हो गया और एक ये रीडिंग हो गया, और इसके बाद हमने अपने इंस्ट्रूमेंट को क्या करना है, चेंज करना है। तो ध्यान देना, जब भी हमें इंस्ट्रूमेंट को चेंज करना होता है या फिर इस जगह से जो लास्ट रीडिंग होगी उस रीडिंग को हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग एफ एस बोलते हैं। मान लेते हैं ये हमारे पास हो गया एफ एस मतलब फोर साइड, और इस साइड इस जो इसके बीच वाली होती है उनको क्या बोलते हैं, इंटरमीडिएट। मतलब इंटरमीडिएट कई वैल्यूज हो सकती हैं, इंटरमीडिएट वन टू थ्री, क्योंकि जैसे हम इस स्टेशन से, ठीक है, ये हमारा स्टेशन है, ये हमारे पास क्या हो गया, स्टाफ हो गया, ठीक है, हम लोग स्टाफ लेते हैं, ठीक, ये हम लोग स्टाफ ले लिए, ये हमारे पास मान लेते हैं ये हमारा स्टेशन है, ये हमारे पास, ये हमने यहाँ से जैसे ये एक तो ये वैल्यू लिया, इस वैल्यू को क्या बोल रहे हैं, एफ एस, वाई, क्योंकि इसका आर एल हमको पता है, मतलब जहाँ पे रखा है स्टाफ को उसके नीचे वाला हमको पता है कि ये समुद्र तल से कितना इसका ऊंचाई है या हाइट है। ओके, अब हमने क्या किया, एक ये रीडिंग लिया, दूसरा रीडिंग ये लिया, तीसरा रीडिंग ये लिया, चौथा रीडिंग ये लिया। अब क्या कर रहे हैं, अब इस इंस्ट्रूमेंट को आगे लेकर के जा रहे हैं। तो बताइए इस इंस्ट्रूमेंट से लास्ट रीडिंग कौन सा हो गया, फोर्थ रीडिंग हो गया, यस और नो। जो ये फोर्थ रीडिंग है इस ही रीडिंग को हम लोग क्या बोलेंगे, एफ एस बोलेंगे, और जो इसके बीच में तीन रीडिंग्स थी उनको हम लोग क्या बोलेंगे, I S बोलेंगे, मींस इंटरमीडिएट साइट बोलेंगे। क्लियर हो गया पॉइंट? तो हमने ध्यान देना है, ठीक है। तो आपको एक पॉइंट क्लियर हो जाना चाहिए यहाँ पे कि ये हमारे पास बी एस क्या होता है और एफ एस क्या होता है और I S क्या होता है। तो इस तरीके से हमने H I equal to height of instrument equal to reduce level at benchmark plus क्या हो जाएगा, बी एस। सेकंड क्या हमारे पास एक फॉर्मूला और है, आर एल, ये सेकंड फार्मूला है। इन दो फॉर्मूले की हेल्प से ही हम लोग क्या करते हैं, हर क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं, चाहे वो किसी भी एग्जाम में आए, गेट में आए, ई एस में आए, जेई में आए, एस डी ओ में आए, किसी भी एग्जाम में क्वेश्चन आए, अगर वो आर एल से रिलेटेड क्वेश्चन है तो इनसे ही सॉल्व हो जाएगा। R L at any point, ठीक है, आपको किसी भी पॉइंट पे अगर आर एल पता करना है तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखते हैं, एच आई मतलब हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट जो हमने यहाँ पे फाइंड किया है, इन दोनों का एडिशन करके माइनस माइनस स्टाफ रीडिंग, ठीक है, स्टाफ रीडिंग Staff reading at that point. It is very very important relation है। जनरली आप लोग क्या पढ़ते हैं, आप लोग पढ़ते हैं R L equal to H I minus F S. ज़्यादातर लोग इस, इस रिलेशन को पढ़ते हैं, परंतु मैं हर स्टूडेंट्स को इस रिलेशन के लिए बोलता हूँ ये भी एक ही मतलब है, दोनों एक ही है, मैं कुछ भी चेंज नहीं कर सकता अपनी तरफ से। टेक्निकल में यही सबसे बड़ी खूबसूरती है कि इसमें कुछ चेंज नहीं कर सकता कोई भी चाह करके, चीज़ वही है, बताने के तरीके सबके अलग अलग हो सकते हैं। Okay, R L at any point मतलब आर एल हो गया किसी भी पॉइंट पे आप पता कर रहे हैं तो वो क्या होगा, height of instrument, height of instrument minus minus staff reading at that point. मतलब जरूरी नहीं है कि वो एफ एस होगा, क्या पता वो I S हो, I S मतलब इंटरमीडिएट साइट हो, यस और नो। तो मतलब जिस पॉइंट पे आपने स्टाफ रीडिंग ली है उस पॉइंट पे अगर आपको आर एल पता करना है तो सिंपली आप क्या करेंगे, एच आई में से उस वैल्यू को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो देखते हैं अब हम अपना क्वेश्चन कि क्वेश्चन में हमारे को क्या-क्या गिवन कर रखा है। I think आपको क्लियर हो गया होगा what is the B S, what is the I S, what is the F S, and two methods होते हैं, rise and fall method, H I method, ठीक है ना। तो कहीं कहीं पे हमारे को इसका वो भी करना होता है, अ, मतलब जो भी होता है sigma F S, sigma B S, किसके इक्वल होना चाहिए, sigma B S minus sigma F S equal to sigma rise minus sigma fall equal to क्या होना चाहिए बोलिए, first R L minus last R L होना चाहिए, यस और नो। सेम इसमें भी हम लोग ऐसे ही करते हैं, उसमें हम ये एक्यूरेट रिजल्ट प्रोवाइड करता है जो राइज एंड फॉल मेथड होता है comparison to H I method, but H I method is easy. Okay, इसमें कम करना पड़ता है। इसमें क्या होता है, इसमें जो हमारे पास होता है, इसमें हम लोग करते हैं, एक और थोड़ा सा और बता देता हूँ मैं आपको, अ, जिससे आपको थोड़ा सा और अच्छे से चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो यहाँ पे होता है सिग्मा बी एस मतलब, अ, summation of all back sight minus summation of all fore sight equal, ये क्या इक्वल क्या हो जाएगा, sigma rise minus sigma fall. ये क्या होना चाहिए, सिग्मा राइज जितना भी राइज हो रहा है और सिग्मा फॉल उन उसका वो करिए, अ, मतलब सब्ट्रैक्ट करिए, इक्वल टू क्या होना चाहिए, फर्स्ट, अ, ये हो जाएगा हमारे पास first R L minus last R L होना चाहिए। ये इसके मतलब क्या होना चाहिए, डिफरेंस के बराबर होना चाहिए। ध्यान देना, sorry last R L minus first R L होता है इसमें थोड़ा सा, ठीक, ये हो जाएगा last R L minus first R L, ठीक है, रिड्यूस लेवल जो है। तो सेम इसमें कितने होते हैं हमारे पास, दो होते हैं, कौन सा, sigma B S minus sigma F S, okay, equal कितना होना चाहिए, last R L minus first R L, तो अगर ये इसको क्या करता है, सेटिस्फाई करता है तो सही है मेथड जो हमने किया है, या हर पॉइंट पे जो हमने आर एल फाइंड किए हैं वो क्या है, सही है, अदरवाइज क्या हो सकते हैं, गलत हो सकते हैं। सेम एज वेल एज इसमें भी एच आई मेथड में भी sigma B S minus sigma F S equal to last R L minus first R L है, अगर इसको सेटिस्फाई करता है तो सही है। अब हम अपने क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन क्या है यहीं पे सॉल्व कर लेते हैं इस क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन कह रहा है, ठीक है, क्वेश्चन का डाटा हम लोग लिख लेते हैं, ठीक है ना, डाटा थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। तो हमारे पास आर एल क्या दे रखा है, R L of a benchmark, ठीक है ना, तो हम लोग यहाँ पे लिख रहे हैं आर एल ऑफ बेंच मार्क कितना दिया डियर स्टूडेंट्स, 50 मीटर दिया है। दूसरा हमको बी एस दे रखा है और एफ एस दे रखा है, इनको देख लेते हैं। ये 1.25 मीटर दिया है और ये 1.85 मीटर दिया है। एक बार चेक कर लेते हैं सही है गलत है, कहीं ऐसा ना गलत हो जाए। बी एस कितना है, बी एस है हमारे पास 1.25, foresight, foresight is 1.85, what will be the R L of the forward station, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे वही फॉर्मूला लिखेंगे डियर स्टूडेंट्स। फॉर्मूला हमारे पास क्या है, देखिए फॉर्मूला हमारे पास क्या कह रहा है, आर एल। सबसे पहले हमको क्या पता करना पड़ेगा, एच आई। सबसे पहले क्या फाइंड करना हमारे को, H I. H I equal to किसके डियर स्टूडेंट्स, बोलिए, एच आई इक्वल टू किसके हो जाएगा, एच आई इक्वल टू है हमारे पास R L at benchmark plus B S. Yes और नो, क्या सारा कुछ गिवन कर रखा है, यस। आर एल ऑफ बेंचमार्क कितना हमारे पास, 50 मीटर प्लस बेंच मार्क बी एस कितना हमारे पास, 1.25। इसको आप क्या करिए, ऐड करिए, तो फाइनली कितना बन जाएगा, 51.25 मीटर। यस और नो। सेकंड, दूसरा हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पे, R L at forward station, forward station यही पूछा ना हमारे को। तो हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग बोल रहे हैं H I minus staff reading, reading at, at, at forward station, forward station. तो यहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा ये। तो हम लोग इसको क्या लिख पा रहे हैं डियर स्टूडेंट्स, देखिए हमारे पास क्या आ जाएगा, H I five one point two five minus staff reading at forward. मैंने बोला जिस पे पूछा जा रहा है उसी का रीडिंग लिखिए, तो कितना हमारे पास 1.85। सॉल्व कीजिए, five minus five zero, twelve minus eight कितना हो गया फोर, वन में से वन कितना हो गया 49। तो क्या ऐसा कोई आंसर है हमारे पास, देखते हैं हम लोग। Forty nine point four, forty nine point four, क्या कोई ऑप्शन है हमारे पास dear students? Yes, which option is correct, बोलिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट है हमारे पास? बी ऑप्शन क्या हो गया, करेक्ट हो गया। तो इस तरीके से हमारा ये क्वेश्चन क्या हुआ, सॉल्व हुआ। यहाँ से थोड़ा सा आपको क्या हुआ होगा, अच्छे से कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। मेरी पूरी कोशिश थी कि मैं चीज़ों को आपको अच्छे से समझा पाऊँ।
और ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा डियर स्टूडेंट्स। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। इन क्वेश्चंस को हम लोग लेके आते हैं यहाँ पे। ये थियोरेटिकल क्वेश्चन है, ये एक हमारे पास न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, देखिए ध्यान से। ओके, देखिए क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। क्वेश्चन ध्यान से क्लियर हो गया तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, पढ़िए क्वेश्चन को। क्वेश्चन को पढ़िए ध्यान से। A plot of land measure 30 centimetre into 60 centimetre on a map drawn to a scale. आपने क्या किया, कोई भी टोपोग्राफी एरिया ध्यान से समझना इस तरीके के जब भी क्वेश्चन आए एग्जाम में, मतलब आपने पहले ध्यान से पढ़ लीजिए इसको क्या बोल रहा है वो, फिर उसके बाद देखते हैं। A plot of land measure 30 centimetre into 60 centimetre on a map drawn to a scale. मतलब जब आप क्या करते हैं 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 50 मीटर, इसका मतलब क्या है, ये हमारे पास मैप पे और ये कहाँ पे, ग्राउंड पे, ठीक है। कहाँ पे डियर स्टूडेंट्स, ये हमारे पास ग्राउंड पर है और ये हमारे पास कहाँ पे, मैप पे है, ठीक है। तो ध्यान से समझिए इसको, मतलब मैप पे आप जैसे फॉर एग्जांपल मैप तो एक होगा ना इस तरीके का, मतलब यहाँ पे आप 1 सेंटीमीटर लिखते हैं इतना, तो हमारे पास कोई भी क्या है फील्ड है इस तरीके का, ठीक है, वहाँ का कितना है 50 मीटर, ये कितना है 50 मीटर लेंथ जो होगा वो मैप पे कितना शो कर रहा है 1 सेंटीमीटर। इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, स्केल बोल रहे हैं कि ग्राउंड के 50 मीटर को हम मैप पे कितने से शो कर रहे हैं डियर स्टूडेंट्स, 1 सेंटीमीटर से शो कर रहे हैं। तो क्वेश्चन कहता है अगर आप इस तरीके से या इस स्केल से क्या करते हैं, यूज करते हैं, तो जो मैप का एरिया बन रहा है वो एरिया कितना डियर स्टूडेंट्स, एरिया है हमारे पास 30 मीटर इंटू 60 मीटर। कितना dear students, 30 metre into 60 metre है। A plot of land measure 30 centimeter into 60 centimeter on a map drawn to a scale 1 centimeter equal to 50 meter. Okay. What will be the area of the map when placed on a topographical map drawn to a scale? अगर हम लोग क्या करते हैं, स्केल को चेंज करते हैं, क्या किया, चेंज किया हमने स्केल को, स्केल को क्या कर दिया डियर स्टूडेंट, चेंज किया। अब क्या हो गया हमारे पास, 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 600 मीटर। इसका मतलब क्लियर हो गया। इसका मतलब हुआ कि अब आप क्या कर रहे हैं, 600 मीटर को 1 सेंटीमीटर के इक्विवेलेंट लिख रहे हैं। तो बताइए ये एरिया किसके इक्विवेलेंट होगा, मतलब जो मैप पे जो आप ड्रॉ कर रहे हैं टोपोग्राफिकल फील्ड को, उसका एरिया किसके इक्विवेलेंट होगा। तो सिंपल सा जब भी क्वेश्चन है तो सबसे पहले क्या करिए, area of map, area of map कितना होगा डियर स्टूडेंट्स, सिंपल सा 30 सेंटीमीटर इंटू 60 सेंटीमीटर। अगर आप टोटल करेंगे तो कितना हो जाएगा, 1800 सेंटीमीटर स्क्वायर। अगर आप क्या करते हैं, एरिया ऑफ प्लॉट पता करते हैं तो कितना होगा, ये हो जाएगा हमारे पास 1800 मल्टीप्लाई क्या है बोलिए, सेंटीमीटर स्क्वायर। तो 1 सेंटीमीटर इक्वल टू कितना है, 50 मीटर का होल स्क्वायर, क्योंकि 1 सेंटीमीटर इक्वल टू, तो आप इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं आप 1800 मल्टीप्लाई 2500 मीटर स्क्वायर, आप ऐसा लिख सकते हैं इसको, यस और नो लिख सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे, नेक्स्ट हम लोग क्या देख रहे हैं, स्केल। अब हम लोग कौन सा यूज कर रहे हैं, अब हम लोग स्केल यूज कर रहे हैं 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 600 मीटर। इसका मतलब क्या हुआ, 1 metre equal to 1 by six hundred centimetre, yes और नो। तो बताइए अब क्या हो जाएगा हमारे पास एरिया। अब आप क्या करिए, इसको कन्वर्ट कर दीजिए। आप जब आप कन्वर्ट करेंगे तो 1800 मल्टीप्लाई में 2500 मीटर स्क्वायर है, तो मीटर को किससे कर दीजिए, सेंटीमीटर में। तो सेंटीमीटर में किसका आ जाएगा, मैप का एरिया आ जाएगा। तो वहाँ पे कितना है, वन बाय सिक्स हंड्रेड का होल स्क्वायर, ये क्या आ जाएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर। तो सिंपली आपने किया 1800 मल्टीप्लाई 2500 बटे 600 इंटू 600 और किसमें आएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर। 0 0 0 कैंसिल हो जाएंगे, तो सिक्स थ्री जा एटीन, तो कितना हो गया डियर स्टूडेंट्स, सेवेंटी फाइव, पच्चीस पचहत्तर बटा छः, सिक्स का टेबल कर लीजिए, ट्वेल्व पॉइंट कितना हो जाएगा, फाइव, ट्वेल्व पॉइंट फाइव और क्या जाएगा ये सेंटीमीटर स्क्वायर। क्या ऐसा कोई देखा हमारे को रिजल्ट, देखते हैं। Yes, which option is correct, C option is correct. C option कितना दिया है, 12.5 स्क्वायर सेंटीमीटर दिया है। अब आप इसको देख लीजिए, इस तरीके का ये यहाँ पे क्या है, क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन को क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं, देख लीजिए एक बार, ठीक है। इस तरीके का सारा है। I think आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी डियर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, देखिए ध्यान से।
ये हमारे पास क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन क्या कह रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। What is the least count of a vernier scale. हम लोग different types of scale study करते हैं, यस और नो। चेन हम लोगों ने स्टडी किया, टेप हमने जो उसमें इंपॉर्टेंट टेप था वो हमने स्टडी किया था, इनवार टेप को स्टडी किया था। अब हमारे पास क्या है, स्केल है। स्केल में हम लोग कौन कौन से स्केल को स्टडी करते हैं डियर स्टूडेंट? प्लेन स्केल को स्टडी करते हैं जो ओनली टू डायमेंशंस के लिए स्टडी किया जाता है, यस और नो। जैसे मीटर, सेंटीमीटर, सेंटीमीटर, डेसीमीटर, इस तरीके से जो हमारे पास होता है। Sorry, metre, decimetre, decimetre, centimetre, centimetre, mm, मतलब जिसमें दस का वन बाई टेन जो होता है, ठीक है ना। दूसरा हमारे पास होता है डायगोनल स्केल, उसमें थ्री डायमेंशंस को हम लोग स्टडी करते हैं, जैसे metre, decimetre, centimetre, decimetre, centimetre, mm, मतलब थ्री डायमेंशंस को मेजरमेंट जिसमें किया जाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं डियर स्टूडेंट्स, डायगोनल स्केल बोलते हैं। प्लेन स्केल में टू डायमेंशंस को मेजरमेंट किया जाता है। अब हमारे पास है वर्नियर स्केल, तो ध्यान देना जो हमारे पास पहला क्वेश्चन क्या बनता है कि वर्नियर स्केल, वर्नियर स्केल आपको पता है ये छोटी से छोटी डायमेंशंस को क्या करने के लिए, फाइंड करने के लिए यूज किया जाता है। तो पहले तो हमने देखना है वर्नियर, वर्नियर, ठीक है। तो हम लोग जनरली सॉइल में, सॉरी सर्वे में कितने टाइप्स के वर्नियर को स्टडी करेंगे हम लोग? फोर टाइप्स के वर्नियर को हम लोग जनरली क्या करते हैं, स्टडी करते हैं। कितने टाइप्स के वर्नियर को? फोर टाइप्स के वर्नियर को हम लोग स्टडी करते हैं। फर्स्ट वन इज द क्या होता है हमारे पास, direct vernier, direct vernier. Second one हमारे पास होता है रेट्रोग्रेड, रेट्रोग्रेड, रेट्रोग्रेड वर्नियर, ठीक है। थर्ड जो हमारे पास है डियर स्टूडेंट्स, वो हमारे पास कौन सा है, डबल वर्नियर, ठीक है, डबल वर्नियर, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं वर्नियर में कितने टाइप्स का डियर स्टूडेंट्स। फर्स्ट हमारे पास है कौन सा, डायरेक्ट वर्नियर, सेकंड है रेट्रोग्रेड वर्नियर, थर्ड है हमारे पास डबल वर्नियर, और जो फोर्थ है हमारे पास डियर स्टूडेंट्स वो है एक्सटेंडेड वर्नियर, एक्सटेंडेड वर्नियर। जैसे हमारे पास क्या होता है, जब आप थियोडोलाइट पढ़ते हैं तो थियोडोलाइट भी हमारे पास कैसा होता है, वर्नियर थियोडोलाइट होता है, ठीक है ना। उसमें क्या होता है, वर्नियर स्केल लगा हुआ होता है, जिससे हम छोटी से छोटी वैल्यू को भी क्या कर लेते हैं, काउंट कर पाते हैं, ठीक है ना। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, इसको वर्नियर स्केल को यूज़ करते हैं। अब ध्यान से समझना, डायरेक्ट वर्नियर का मतलब होता है an division of vernier equal to क्या है, N minus one division of main scale. ये डाटा आपने याद रखना है एग्जाम में, यही डाटा इंपॉर्टेंट है। N division of vernier scale equal to N minus one division of main scale. मतलब यहाँ पे जो वी है ये किसको बता रहा है, ये लीस्ट, मतलब क्या है, लीस्ट डायमेंशन, ठीक है, ऑफ वर्नियर। और जो एस है ये किसको बता रहा है, लीस्ट डायमेंशन ऑफ मेन स्केल या प्राइमरी स्केल। ध्यान देना, वर्नियर स्केल जो होता है वो सेकंड स्केल होता है। रेट्रोग्रेड में क्या होता है, रेट्रोग्रेड में ये रिलेशन आपने याद रखना है, N V equal to N division of vernier scale equal to N plus one into main scale के इक्वल होता है। ध्यान समझना है इसको, N division of vernier scale equal to N plus one division of क्या होता है, मेन स्केल होता है। डबल वर्नियर में कोई रिलेशन नहीं होता है। लास्ट फिर हमारे पास है एक्सटेंडेड वर्नियर में N division, N division of vernier scale equal to क्या होता है, two N minus one of main scale के इक्वल होता है। ये डियर स्टूडेंट्स एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं बार बार कि कौन सा वर्नियर इस रिलेशन को फुलफिल करता है, कौन सा रिलेशन इसको करता है, कौन सा इसको करता है। ये हमारे कॉलम मैचिंग में भी क्वेश्चंस आए हुए हैं, तो इसलिए हमने थोड़ा सा ध्यान देना है कि इस तरीके का क्वेश्चंस एग्जाम में फ्रेम होता है। ओके, क्वेश्चन हमारे पास क्या था, क्वेश्चन हम दोबारा से देख लेते हैं एक बारी। क्वेश्चन में पूछा गया है what is the least count of a vernier scale. तो ध्यान से देखना है, इसमें पहला ऑप्शन दिया है difference of the smallest division of the main and vernier scale. अब देखिए, जब हम लोग क्या करते हैं, रिलेशन फाइंड करते हैं तो करते तो इसी तरीके से हैं, परंतु ये हर टाइप ऑफ वर्नियर में क्या नहीं होता है, एप्लीकेबल नहीं होता है। क्यों? क्योंकि देखिए हम लोग इसको इस तरीके से लिखेंगे, किस तरीके से लिख सकते हैं इसको हम लोग, हम लोग लिखेंगे डियर स्टूडेंट्स, इसको थोड़ा सा ऐसा इधर ले जाते इसको, हम लोग यहाँ पे एक पॉइंट लिख रहे हैं लीस्ट काउंट इक्वल टू, मतलब हम लोग यहाँ पे लिखेंगे जैसे एस माइनस we, ठीक है, ये किस केस में है, ये डायरेक्ट वर्नियर के केस में सही है। एस माइनस we मतलब क्या हो गया, difference, difference of the smallest, S is the smallest division, yes और no, S is the smallest division of main scale and V is the smallest division of vernier scale. Okay, ये लीस्ट काउंट का ये फॉर्मूला जो है, ए ऑप्शन करेक्ट किस केस में, ओनली डायरेक्ट वर्नियर में। डायरेक्ट वर्नियर के केस में क्या है, सही है, डायरेक्ट वर्नियर के केस में सही है। बट जब आप क्या करते हैं, least count equal to V minus S, ये किसमें आता है, रेट्रोग्रेड वर्नियर में। किसमें डियर स्टूडेंट्स, रेट्रोग्रेड वर्नियर में सही होता है, ठीक है। जब आप क्या करते हैं, लीस्ट काउंट का वैल्यू फाइंड करते हैं किसके केस में, आ, और एक्सटेंडेड वर्नियर में तो ये होता है V minus two S के इक्वल होता है। तो इसलिए हमने ध्यान से देखना है कि फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट नहीं है, difference of the smallest division of the main and vernier scale, ये सही है ओनली डायरेक्ट वर्नियर के केस में, बट ये किसके केस में सही नहीं है, रेट्रोग्रेड में या फिर किसमें सही नहीं है, ये हमारे पास एक्सटेंडेड वर्नियर के केस में स्टेटमेंट सही नहीं है। ओके, सेकंड देखते हैं sum of the smallest division, sum तो हो ही नहीं सकता है, डिफरेंस होगा। Value of the one division of the vernier scale divided by the total number of the division of the primary scale, गलत, ये बिल्कुल स्टेटमेंट गलत है। अभी मैं इसको प्रूव करके बताऊंगा ये क्यों गलत है। Value of the one division of the primary scale divided by the total number of division of the vernier scale, this statement is correct. D option is correct. जब भी आपको least count of vernier scale पता करना है तो उसका यही फॉर्मूला होगा, value of one division of primary scale. इस, इसका मतलब हुआ लीस्ट काउंट इक्वल टू क्या होगा बोलिए, one division of the primary scale क्या हो गया एस, डिवाइड में, डिवाइड में total number of the division, तो क्या हो जाएगा एन। मतलब जब भी आपको लीस्ट काउंट फाइंड करना है वर्नियर स्केल का तो वो इस फॉर्मूले की हेल्प से आपने क्या करना है, फाइंड करना है least count equal to S by N. Okay, अब मैं आपको प्रूव कर देता हूँ ये फॉर्मूला आया कैसे। ठीक है, देखिए यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं लीस्ट काउंट इक्वल टू क्या हो जाएगा एस माइनस we, मतलब least division of main scale minus least division of vernier scale equal किसके डियर स्टूडेंट्स एस। अच्छा, ये हम लोग देख रहे हैं डायरेक्ट वर्नियर के केस में, ठीक है, किसमें देख रहे हैं, डायरेक्ट वर्नियर के केस में। वहां पे रिलेशन क्या है, N V equal to N minus one into S, ये रिलेशन है। देखिए N V equal to N minus one S, इसका मतलब we equal to यहाँ पे किसके इक्वल हो जाएगा, N minus one by N into S के इक्वल हो जाएगा। तो आ, तो अब आप यहाँ पे वैल्यू पुट कीजिए, एस माइनस we को आप क्या लिख सकते हैं, N minus one by N into S. तो आप इसका क्या करिए, एलसीएम लेंगे, ठीक है, इसको हम लोग यहाँ से हटा देते हैं, इसको रब कर देते हैं, ठीक है, ये आपने देखिए लिख लिया है ना, ठीक है, इसको रब करते हैं हम यहाँ से, यहाँ पे देखिए ये हो जाएगा हमारे पास S minus N minus one into N into S, LCM कितना हो जाएगा डियर स्टूडेंट्स एन। तो आप जब सॉल्व करेंगे तो multiply S into N minus N into S minus minus plus हो गया एस। आप इसको क्या कर देंगे कैंसिल, तो किसके इक्वल आ गया एस बाई एन। अब आप कहेंगे सर ये तो डायरेक्ट वर्नियर के केस में आया, बताइए रेट्रोग्रेड के केस में क्या सेम रिजल्ट आएगा? यस, रेट्रोग्रेड में भी सेम केस आएगा। अब हम लोग देखते हैं कैसे।
ओके, पेज खत्म हो गया यहाँ पे। रेट्रोग्रेड के केस में हम लोग इधर देख लेते हैं, ठीक है ना, इधर हमारे पास स्पेस है। रेट्रोग्रेड में देखते हैं हम लोग, रेट्रो, रेट्रोग्रेड, ठीक है, रेट्रोग्रेड वर्नियर। हमारे थ्योरी लेक्चर्स में बाकायदा एक एक पॉइंट को अच्छे से समझाया जाता है। वहाँ पे बाकायदा फिगर के साथ बताया जाएगा कि रेट्रोग्रेड वर्नियर कैसा डियर स्टूडेंट, जिससे आपको एक एक पॉइंट क्लियर हो, आपका जो सिलेक्शन है वो बहुत ईजी हो, ठीक है ना, बहुत कम टाइम में हो, आप जल्दी से अपने आप को प्रिपेयर्ड करें, ठीक है। तो उसके लिए सारी चीज़ें हम लोग बता रहे हैं, जितना भी हम लोग कोशिश कर सकते हैं, हमारी टीम का पूरा यही रोल रहता है कि हम लोग अच्छे से चीज़ों को लेकर के। रेट्रोग्रेड में देखते हैं लीस्ट काउंट इक्वल टू, यहाँ पे क्या होगा, V minus S, why V, because V क्या है, बड़ा है किससे, एस से। तो रिलेशन क्या था यहाँ पे, N V equal to N plus one into S, तो what is the V, तो we equal to आप क्या लिख सकते हैं, N plus one S by N लिखिए, तो पुट करिए formula, least count equal to V को N plus one into S by N minus क्या हो जाएगा एस, तो एलसीएम कितना आ गया डियर स्टूडेंट्स, एन, देखिए कितना आ गया, N plus one into S minus S N. तो अभी भी सॉल्व करेंगे तो देखिए जब इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा एस एन, तो अभी भी कितना आएगा एस बाई एन। तो अब हमने प्रूव कर लिया कि जो लीस्ट काउंट होगा वो एस बाई एन होगा, ना कि least count equal to V by N होगा। ये गलत है, ये क्या है, सही है। तो आपको एक पॉइंट यहाँ से क्या हो गया, क्लियर हो गया। I think छोटी छोटी बातें थी, क्लियर हो गए होंगे आपको, ठीक। ये सारा रिजल्ट है आपके सामने, इस रिजल्ट्स को एक बार देखिए, आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा रेट्रोग्रेड वर्नियर क्या है, ठीक है, और वर्नियर खुद क्या है। तो इस तरीके का वर्नियर का जितना भी क्वेश्चन, ज़्यादातर क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया है, न्यूमेरिकल्स अभी हमारे रह रहे हैं और थ्योरी तो इसका पूरा पढ़ा ही है, सिर्फ क्वेश्चन को जितना समझाने के लिए ज़रूरत था उतना मैंने बताने की पूरी कोशिश की है। अब डियर स्टूडेंट्स हम लोग इसको थोड़ा क्या करते हैं, मिनिमाइज़ करते हैं, क्योंकि एक क्वेश्चन हमारा अभी भी रह चुका है, उस क्वेश्चन को भी अब हम लोग देखते हैं, ठीक है। ठीक है, वो हमने बता दिया आपको। अब हम लोग लास्ट क्वेश्चन को लेकर के आते हैं अपने। ओहो, ये ज़्यादा नीचे चला गया, सॉरी।
ओके, आ गया। ये लास्ट क्वेश्चन है इसका, सॉरी लास्ट क्वेश्चन नहीं है ये, इसका इस स्लाइड का लास्ट क्वेश्चन है। इसके बाद तो और भी हमारे पास क्वेश्चन है दो। वे यहाँ पे देखिए ये इतना ही जाएगा, ठीक है। इसमें बस आपने याद रखना डायरेक्ट। इसमें क्या है कि which of the following is a permanent adjustment the compass survey instrument. जब क्या होता है रीडिंग प्रॉपर नहीं आती है तो उसमें हमारे को क्या करना पड़ता है, परमानेंट एडजस्टमेंट करना पड़ता है डियर स्टूडेंट। तो परमानेंट एडजस्टमेंट के केस में आपने डायरेक्ट याद रखना है वर्टिकल पिवोट एक्सिस को ध्यान रखना है, ठीक है ना। ये हम लोग थोड़ा सा थ्योरी में देखेंगे। वहाँ पे एक होता है टेम्परेरी एडजस्टमेंट जिसमें सेंट्रिक, लेवलिंग, फॉक्सिंग इन सबको ध्यान दिया जाता है, और एक होता है परमानेंट एडजस्टमेंट जो होता है उसमें वर्टिकल पिवोट एक्सिस आता है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, सॉरी एक क्वेश्चन शायद इसके ऊपर है। ओके, ये आ गया, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ध्यान से देखिए इसको, इस क्वेश्चन में हम लोग देखते हैं सारी चीज़ें, फिर आगे करते हैं। इसमें देखिए what is the correction for refraction as applied to staff reading where R is the radius of the earth, ठीक है। तो इसका आंसर तो बिल्कुल सिंपल सा है। देखिए जब भी आपको करेक्शन करना होता है फॉर रिफ्रैक्शन, हमारे पास करेक्शन कितने तरीके के होते हैं, जब भी हम लोग इस तरीके का देखते हैं तो वहाँ पे दो तरीके के करेक्शंस होते हैं। First one is the correction for curvature and second one is the correction for reflection. जैसे no, correction for, uh, curvature and correction for कौन सा होता है हमारे पास, रिफ्लेक्शन होता है डियर स्टूडेंट्स। एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं, सही है ना सारा कुछ, ठीक है। तो इसमें आंसर फाइंड करना तो बिल्कुल सिंपल है। What is the correction for reflection as applied to staff reading, तो आंसर तो हमारे पास है बी ऑप्शन, ठीक है। आंसर तो क्या है हमारे पास बी ऑप्शन है, बट इसको हम लोग थोड़ा सा और अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं जिससे आपको बिल्कुल कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। देखिए ध्यान से, आपने ध्यान से देखना है कि ये करेक्शंस अप्लाइड कब किए जाते हैं। पहली बात तो ध्यान देना, the effect of curvature of earth and refraction, ठीक है ना, द मतलब जो हमारे पास है the effect of curvature of earth and refraction should be considered when the sights are long. मतलब जो स्टाफ है और जो इंस्ट्रूमेंट है उसमें बहुत ज़्यादा क्या है, डिस्टेंस है, ठीक है। उस केस में हम लोग क्या करते हैं, कर्वेचर और इसको दोनों को क्या करके चलते हैं, कंसीडर करके चलते हैं।
यहाँ पे लिख दे रहा हूँ मैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, the effect, okay, effect of curvature, curvature and refraction, ठीक है ना, हाँ, refraction should be, okay, should be considered, ठीक है ना, when sights are too long, बहुत ज़्यादा डिस्टेंस पर होते हैं या लॉन्ग डिस्टेंस पर होते हैं, उस केस में हम लोग क्या करते हैं, effect of curvature and refraction को क्या करते हैं, शो करते हैं। ओके, ध्यान समझिए इसको। इसमें देखिए, जैसे हमारे पास यहाँ पे बहुत सिंपल सिंपल सा है, जैसे ये हमारे पास क्या है, ग्राउंड है, और यहाँ पे हमने क्या रख रखा है, इंस्ट्रूमेंट को रखा हुआ है इस तरीके से। ये हमारे पास है इंस्ट्रूमेंट, ये हो गया हमारे पास इंस्ट्रूमेंट, और यहाँ से ये हमारे पास हमने क्या रखा हुआ है, यहाँ पे स्टाफ को रखा हुआ है। ध्यान से देखना, ये हमारे पास क्या है, स्टाफ है, जिस पे हम लोग क्या कर रहे हैं, रीडिंग ले रहे हैं। तो ये स्टाफ से, सॉरी इंस्ट्रूमेंट से क्या करती है, एक एक्सिस पास करती है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, हॉरिजेंटल लाइन बोलते हैं। क्या है, हॉरिजेंटल लाइन, ठीक है ना, हॉरिजॉन्टल लाइन, हॉरिजॉन्टल लाइन है। और एक होता है हमारे पास लेवल लाइन, ठीक है ना, ये वाला जो है, ठीक है ना, इसको हम लोग अच्छे से बना ले रहे हैं। इस लाइन को हम लोग क्या बोल रहे हैं, level line, level line. Actual में, एक्चुअल में जो ऑब्जेक्ट है वो एक्चुअल में यहाँ पर है, ठीक है ना, मतलब हमको एक्चुअल में ये वाला हाइट लेना है, परंतु हम लोग ले कौन सा हाइट रहे हैं, ये हाइट ले रहे हैं। ये पॉइंट हो गया डी, ये हो गया ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी। अब आप ध्यान से देखिए, थ्रू आउट द सर्वे, ठीक है, हम लोग throughout the survey error क्या पढ़ते हैं, एरर इक्वल टू होता है measured value minus true value, ठीक है, ट्रू वैल्यू। और क्या लिख सकते हैं, measured value minus actual value, actual value, ठीक है। अब आप ध्यान से देखिए, ये जो वैल्यू, ओके स्टूडेंट्स, इसमें हम लोग आगे देखते हैं कि, अ, किस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। अब <clears throat> हमने थ्रू आउट द सर्वे जो एरर को स्टडी करना है ना, वो हमारे पास है measured value minus actual value. Okay students, measured value minus actual value. अब आप यहाँ पे देखिए, जो हम लोग मेजर कर रहे हैं वो किस पॉइंट को कर रहे हैं, बी से डी को, मतलब डी पॉइंट तक हम लोग क्या कर रहे हैं, मेजरमेंट कर रहे हैं। बट जो एक्चुअल है वो कहाँ पे है, वो तो इतना ही हाइट का है, ऑब्जेक्ट की जो हाइट है वो सिर्फ इतना ही है, बट हम लोग मेजरमेंट कितना कर रहे हैं उसको बी डी कर रहे हैं। तो एरर अगर हम लोग देखेंगे वो हो जाएगा B D minus B C ये जो एरर आएगा ये किसके इक्वल आएगा, ये एरर आएगा हमारे पास सी डॉट डी के इक्वल आएगा। ये वाली वैल्यू के किसके आएगा, इक्वलेंट आएगा। ओके, एरर में measured value minus actual value. दूसरा, <clears throat> जब हमारे पास क्या है, एरर पॉजिटिव होगा तो करेक्शन कैसा होगा बोलिए, तो करेक्शन कैसा होता है, नेगेटिव। करेक्शन कैसा होगा डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास नेगेटिव होगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग यहाँ पे, अगर इसको मैथमेटिकली हम लोग सॉल्व करना चाहते हैं तो कैसे ये रिजल्ट आएगा हमारे पास, वो देखते हैं एक बार। जैसे हमारे पास ये पॉइंट है ए, ठीक है, सॉरी ये हमारे पास पॉइंट है ए इस तरीके से, और ये पॉइंट है हमारे पास डी, ए और डी, इसके बीच जो डिस्टेंस है ये हमारे पास क्या है, डी डिस्टेंस, और डी हमारे पास किसमें, किलोमीटर में, ठीक है ना, डी डिस्टेंस। हमने बोला था करेक्ट कर्वेचर, जो करेक्शन ऑफ कर्वेचर है इसको हमने कब लेना है, जब हमारे पास, जो हमारे पास इंस्ट्रूमेंट है और जो हमारे पास क्या स्टाफ, इसमें डिस्टेंस क्या हो, बहुत ज़्यादा हो, तब हम लोग इसको कंसिडर करके चलते हैं। तो यहाँ से देखिए आप, तो इसको हमने क्या किया, सी पॉइंट यहाँ पे माना, ठीक है, इस तरीके से, ये इस पॉइंट को हमने इस तरीके से मान करके, और हमने क्या करना है, इसको एक सर्कल में कन्वर्ट करना है, ठीक है ना, इस तरीके से इसको हमने क्या कर देना है, कन्वर्ट करना है। ये हमने कन्वर्ट कर दिया इसको सही से, और ठीक है इस तरीके से इसको हमने क्या कर दिया, इसमें इस तरीके से इसको कन्वर्ट कर दिया, ठीक, ओके। और हमने इसका ये क्या सेंटर, इस सेंटर से क्या करना है, इसको इस तरीके से क्या करना है, पास कराना है, ठीक है। तो इस पॉइंट को हम लोग क्या कहेंगे, सी, इसको भी हम लोग हटा देते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गया सी, ये पॉइंट हो गया हमारे पास ई, ये पॉइंट है ई, ये इसका क्या है सेंटर। तो हम लोग मैथमेटिक्स का थोड़ा सा प्रॉपर्टी यूज़ करते हैं। प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग है D C multiply D E equal to D C multiply D E equal to किसके हो जाएगा, ए डी स्क्वायर के इक्वलेंट हो जाएगा। जब आप इसको आगे सॉल्व करेंगे फर्दर तो डी ई को आप क्या लिख सकते हैं, डी ई को लिख सकते हैं D E D C plus C E, तो ये हो जाएगा D C plus C E equivalent A D square. और आप जब इसको आगे फर्दर सॉल्व करेंगे तो D C square plus D C multiply C E equal to कितना हो जाएगा, ए डी स्क्वायर। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं, इसको थोड़ा सा इधर लेकर के आते हैं इसको, जिससे आपको अच्छे से क्लियर दिखाई दे। डी सी स्क्वायर को हम लोग इक्वलेंट जीरो लेंगे because जो ये डी सी का वैल्यू है ये डायमीटर के रिस्पेक्ट में क्या है, कम है। अगर किसी कम वैल्यू का और स्क्वायर कर देंगे तो वो और क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारे पास यहाँ पे आएगा D C multiply D C multiply C E equal to हमारे पास क्या है, ए डी स्क्वायर। तो सी ई हमको क्या पता करना है, सी डी या डी सी, बात एक ही है। ए डी स्क्वायर डिवाइड में कितना आ जाएगा, सी ई। तो ये वैल्यू कितना है, D square divide two R. तो यहाँ से हमारे को एक एरर का वैल्यू मिला, जो एरर है हमारे पास सी डी, वो हमारे पास हो गया किसके equal, D square by two R. तो करेक्शन किसके इक्वल होगा डियर स्टूडेंट्स, जो करेक्शन होगा हमारे पास वो इक्वल टू हो जाएगा minus D square by two R. अगर आप इसको फाइनल सॉल्व करते हैं minus D square by two into six three six seven, जब इसको और सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा डी स्क्वायर माइनस, तो कितना हो जाएगा four three, sorry four two six, ठीक है, सेवन वन टू, फाइनल होगा zero point zero seven eight five D square. तो ये हमारे पास आएगा करेक्शन किसका, करेक्शन ड्यू टू कर्वेचर का वैल्यू आएगा। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, जो इस करेक्शन ऑफ कर्वेचर को बोलते हैं C C equal to minus zero point zero seven eight five D square. D किसमें डिस्टेंस, किलोमीटर में, और जो सी सी है ये किसमें हमारे पास मीटर में। तो इसलिए हमने थोड़ा सा इसको क्या रखना है, याद रखना है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट है हमारे पास correction due to refraction. Refraction इसको हम लोग लिखेंगे सी आर से डियर स्टूडेंट। तो इसमें हम लोग देखते हैं ये किसके कारण होता है, due to change of air density. किसके कारण होता है, एयर डेंसिटी। आपने पढ़ा होगा जब भी हम लोग क्या देखते हैं, इस तरीके से देखते हैं, अगर कोई भी एक लाइट रेज क्या होती है इस तरीके से पास करती है, अगर वो रेयर टू डेंसर में क्या करती है जाती है, कोई भी लाइन है कोई भी रेज है वो thinner medium to denser medium में या रेयर टू डेंसर में जाती है, तो वो लाइन सीधी ना जा करके वो थोड़ा सा बेंड हो जाती है टूवर्ड्स the normal. तो सेम हम इस कंसेप्ट को क्या करेंगे यहाँ पे यूज करेंगे। By help of this concept हम लोग यहाँ पे क्या देखते हैं कि ये हमारे पास पॉइंट है ए, ये पॉइंट क्या हमारे पास डी, और ये हमारे पास क्या है कर्व सी, ये क्या है लेवल लाइन, यस और नो, ये क्या हमारे पास लेवल लाइन, और ये हमारे पास क्या है हॉरिजॉन्टल लाइन।
हॉरिजॉन्टल लाइन। एक्चुअल में वो होना तो कहाँ पे चाहिए था, इस पॉइंट पे होना चाहिए था डी पे, बट वो डी पे ना हो करके ये डी को क्या करता है, डी डैश पे शो करता है। तो ये तो हो गया इस बार एक्चुअल, यस और नो। ये क्या है हमारे पास एक्चुअल, और मेजर्ड जो है ये क्या हो गया हमारे पास मेजर्ड। तो इस बार बोलिए किसका वैल्यू ज़्यादा आ रहा है। अगर आप एरर देखेंगे, एरर इक्वल टू क्या है, measured value minus actual value. तो इस बार मेजर्ड वैल्यू क्या है, लेस है कंपैरिजन टू, तो एरर कैसा हो गया, नेगेटिव। तो करेक्शन कैसा होगा डियर स्टूडेंट्स, करेक्शन होगा यहाँ पे पॉजिटिव। करेक्शन कैसा डियर स्टूडेंट्स, पॉजिटिव। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब अगर हम लोग सिंपल सा समझें तो यहाँ पे जो सी आर होता है ये क्या होता है, one by seven times of D square by two R के इक्वलेंट होता है। तो वन बाय सेवन मल्टीप्लाई में zero point zero seven eight five D square, it is equivalent zero point zero one one two D square. और अगर कंबाइंड देखेंगे, कंबाइंड एरर देखें, कंबाइंड करेक्शन देखेंगे, कंबाइंड, एक सेकेंड, कंबाइंड एरर सी देखेंगे तो ये हो जाएगा सी आर प्लस में क्या हो जाएगा, सी सी होगा। तो ये वैल्यू कितना है, माइनस, सॉरी ये तो plus zero point zero one one two D square, और ये वैल्यू किसके इक्वल है, डी स्क्वायर। ये वैल्यू कितना है, minus zero point zero seven eight five D square. तो फाइनल जब आप सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू हो जाएगा माइनस में zero point zero six seven three D square के इक्वलेंट आएगा। तो डियर स्टूडेंट्स आपने यहाँ पे ध्यान देना है, correction due to curvature, correction due to curvature कैसा होगा, नेगेटिव होगा। करेक्शन ड्यू टू रिफ्रैक्शन कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। और कंबाइंड करेक्शन जो होगा वो भी कैसा होगा, नेगेटिव होगा। ठीक है, तो इस तरीके से अगर हम लोग क्वेश्चन का आंसर देखें, जो हमारा क्वेश्चन है एग्जाम का, उसका आंसर क्या होगा डियर स्टूडेंट्स, तो उसका आंसर देखते हैं हम लोग। उसका आंसर है हमारे पास one by seven D square by two R. वो तो क्या था, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था जो मैंने आपको ऑलरेडी पहले से समझाया है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, ये हमारे पास आज लास्ट क्वेश्चन है। तो what is the cardinal principle of the surveying, simple सा हमारे पास, what is the principle of surveying, तो ध्यान समझना इसको। प्रिंसिपल ऑफ सर्वेइंग जो है हमारे पास, ऑफ सर्वेइंग जो हम लोग स्टडी करेंगे वो हमारे पास होता है work from whole to part. ध्यान से समझना इसको, work from whole to part होता है और एक और ऑप्शन दे रखा होता है work from part to whole, part to whole. तो ध्यान देना ये जो है ये गलत है और ये वाला क्या है, सही है। इसमें क्या होता है, एरर एक्यूमुलेशन होता है, सॉरी एरर मिनिमाइजेशन होता है। इसमें क्या होता है, एरर का एरर मिनिमाइजेशन, ठीक है, एरर मिनिमाइजेशन। दूसरा एरर क्या होता है, कम होता है। इसमें क्या होता है, एक्यूमुलेशन होता है, उसका एडिंग होता हुआ जाता है। दूसरा ये तो हो गया प्रिंसिपल ऑफ सर्वेइंग। नेक्स्ट हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ चेन सर्वेइंग। अगर आपसे ये पूछा जाए चेन सर्वेइंग का प्रिंसिपल क्या है, तो आप क्या कहेंगे बताइए डियर स्टूडेंट्स, इसका होता है ट्रायंगुलेशन। ट्रायंगुलेशन इसका मतलब क्या होता है, होल एरिया को हम लोग किसमें डिवाइड करते हैं डियर स्टूडेंट्स, ट्रायंगल में डिवाइड करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग कंपास सर्वेइंग। अगर आपको कंपास सर्वेइंग का देखना है तो इसका क्या आंसर आएगा, कंपास सर्वेइंग का देखेंगे तो ये होगा हमारे पास ट्रावर्सिंग। ट्रावर्सिंग क्या होता है डियर स्टूडेंट्स, ट्रावर्सिंग मतलब हम लोग होल एरिया को किसमें डिवाइड करते हैं, ट्रावर्स में डिवाइड करते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग देखते हैं किसमें, प्लान टेबल में, किसमें देखते हैं डियर स्टूडेंट्स, प्लान टेबल में, तो इसका क्या होता है, ओरिएंटेशन, ओरिएंटेशन होता है, ठीक है। और नेक्स्ट अगर हम लोग देखते हैं किसका, टेक्योमेट्री का, टेक्योमेट्री, तो टेक्योमीटर, टेक्योमेट्री का देखते हैं तो वो क्या होता है, आइसोसेलेस ट्रायंगल होता है, ठीक है ना। आइसोसेलेस ट्रायंगल को हम लोग क्या करते हैं, कंडीशंस, सिमिलर ट्रायंगल कंडीशंस को क्या करते हैं, यूज़ करते हैं, ठीक है। तो आइसोसेलेस ट्रायंगल बनाते हैं वहाँ पे और सिमिलियर, ठीक है ना, सिमिलर ट्रायंगल कंडीशन को यूज़ करते हैं, ट्रायंगल कंडीशन को हम लोग क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। तो इन चीज़ों को हम लोग वहाँ पे देखेंगे। तो ये सारी चीज़ें हम लोग जब, अ, थ्योरी में पढ़ रहे हैं तो थ्योरी में पॉइंट टू पॉइंट हम लोग क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे डियर स्टूडेंट्स। तो I think आपको यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी, आपको पता चला होगा कि एक क्वेश्चन को हमने किस तरीके से स्टडी करना है, किस तरीके के वहाँ पे क्वेश्चंस फ्रेम होते हैं। डियर स्टूडेंट्स, JKSSB और PPSC JE का हमारा ऐप पे Krishna sorry KTP classes app पे हमने कोर्स लॉन्च किया हुआ है। जो भी स्टूडेंट्स डेडिकेटेड होकर के स्टडी करना चाहते हैं वो हमसे जुड़ सकते हैं। Okay, thank you.